तो प्यारे बच्चों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के 2022 का ये पूरा पेपर सॉल्व कराएंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि उन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को बताएंगे जो बोर्ड एग्जाम में आएंगे। हालांकि ये पूरा पेपर सॉल्व कराएंगे, लेकिन इसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो हर साल पूछे जाते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और जो बच्चे अभी तक कुछ पढ़े नहीं हैं, वो एग्ज़ाम में अच्छा नंबर कम समय में अच्छा पढ़ के ले आना चाहते हैं, वो हमारे ये <clears throat> इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको 20 सेट एक सब्जेक्ट में मिलेगा। ठीक, कितने सेट दोस्तों? 20 सेट जो है एक सब्जेक्ट मिलेगा। और आपको अगर एक सब्जेक्ट लेना है तो आप तीस रुपये देकर ले सकते हो, या इस समय एक सब्जेक्ट का दाम ऑफर चल रहा है, एक सब्जेक्ट तीस रुपये बीस सेट लगेगा, और सारे लोगों तो केवल सत्तर रुपये में ही मिल जाएगा। कितना? सत्तर रुपये देना पड़ेगा। तो आप सारे लेकर सभी चार साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स का सलूशन मिलेगा। अगर आप सभी ईयर से दो दो सेट पढ़ लेते हो तो एग्ज़ाम में ये सत्तर रुपये आपको पचासी परसेंट लाने से कोई रोक नहीं सकता। तो जिन बच्चों को लेना है वो हमारे seven nine nine two zero eight seven three eight two पर संपर्क कर सकते हैं। ये चार सौ निन्यानवे का कोर्स इसमें केवल सत्तर रुपये में कर दिया गया है। इसी नंबर पे आपको गूगल पे करके स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो आपको Pdf हम व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे। तो जिन बच्चों को लेना है seven nine nine two zero eight seven three eight two पर संपर्क करें। अभी आपके पास एक हफ्ते से ज़्यादा का समय है, लगभग एक हफ्ते का समय है। एक हफ्ते में चाहोगे तो आप अच्छा खासा तैयारी कर सकते हो इस हमारे प्रीवियस ईयर पेपर्स के सॉल्यूशन के। ठीक है दोस्तों, तो जिन बच्चों को लेना है वो seven nine nine two zero eight seven three eight two पर संपर्क करें और कोर्स परचेज कर लें। मात्र सत्तर रुपये आपको पचासी परसेंट दिलवा सकता है दोस्तों। अब देखिए, अब जब आप एग्जाम में बैठोगे दोस्तों तो ये आपके लिए कॉपी मिलेगी, ठीक। और इस कॉपी में हमें क्या करना है, पूरा का पूरा सल्यूशन करना पड़ेगा। यही है यूपी बोर्ड के बच्चों की कॉपी और इसी में सल्यूशन करना है। तो सबसे पहले जब एग्ज़ाम में बैठोगे ना तो आपको करना क्या है कि ये आपको दस अंक का रोल नंबर देखने को मिलेगा। जैसा कि यहाँ देखो 2022 के बच्चे, हालांकि ये मैथ का है, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी पेपर में रोल नंबर से मतलब है। तो ये जो है ना दस अंक का रोल नंबर है और ये दस अंक का रोल नंबर आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक। तो एक हम मॉडल के रूप में, सैंपल के रूप में आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे देखो मैंने ये दस अंक का रोल नंबर आपको यहाँ पे भर के दिखाया है किस तरीके से आपको एग्ज़ाम में भरना है। थोड़ी सी भी अगर आप गलती करेंगे तो आपकी जो कॉपी है वो वेटिंग लिस्ट में डाल दी जाएगी, यानी टीचर को ऐसा लगेगा कि आपने कट पिट किया है रोल नंबर में, तो कट पिट उसको संदेह हो जाता है कि आप किसी और ने कॉपी आपकी, आपका रोल नंबर चेंज कर दिया है, ठीक। तो ज़रा ध्यान देना जो है।
यहाँ पे इसमें गड़बड़ी करेंगे तो आपकी कॉपी नहीं जांची जाएगी। तो क्या-क्या सावधानियां रखना है, पहले तो दस अंक का रोल नंबर लिख देना है, फिर आपको शब्दों में कैसे लिखना है विशेष ध्यान देना। दो तीन दो पाँच दो तीन पाँच चार पाँच शून्य शब्दों में लिखना है। उसके बाद विषय जो भी होगा यहाँ पे डाल देना। रसायन विज्ञान है तो रसायन विज्ञान डाल देना, भौतिक विज्ञान है तो भौतिक विज्ञान, जो भी विषय होगा वो डाल देना। उसके बाद यहाँ पे हर सब्जेक्ट में एक ही पेपर होता है दोस्तों, इसलिए यहाँ पर आपको केवल प्रश्न पत्र लिखना है। हर पेपर में एक ही प्रश्न पत्र होता है, इसलिए यहाँ पे केवल प्रश्न पत्र लिखेंगे। अब ये आता है अगला, यहाँ पे देखो, यहाँ पे है अंकित संकेतांक, तो यहाँ लिखा है तीन सौ अड़तालीस सीसी, मतलब ये जिस पे जो पेपर दोगे उसी पेपर का यहाँ पे संकेतांक लिखना पड़ेगा। तो ये जो संकेतांक है पेपर के दाहिने साइड में, यही संकेतांक यहाँ पे भरना होता है। हर पेपर का अलग-अलग संकेतांक होता है, ठीक। तो यही संकेतांक यहाँ पे भरना होगा। उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद परीक्षा का दिन भरने के लिए आएगा, तो जो भी दिन होगा वो यहाँ पे दिन डालेंगे। उसके बाद फिर परीक्षा तिथि, तिथि में यहाँ पर लिखेंगे और डैश करके पाली। आपकी जो परीक्षा होती है वो दो बजे से होती है, इसलिए यहाँ पे द्वितीय पाली लिख देंगे। फिर केंद्र का नाम, केंद्र के नाम की अगर बात करें तो जिस केंद्र में आप परीक्षा दे रहे हैं उसी केंद्र का नाम यहाँ पे डाल देना है। तो इतना काम हमें करना पड़ेगा। फिर प्यारे बच्चों ज़रा ध्यान देना, अब एक पेज पलटोगे उसके बाद आप आंसर देना चालू कर दोगे। आंसर में किस तरीके से आंसर देंगे ज़रा ध्यान देना। आंसर में आपको केवल प्रश्न लिखना है, प्रश्न बिल्कुल नहीं उतारना है। जैसा कि मैंने यहाँ प्रश्न लिखा है फिर उत्तर, आपको प्रश्न नहीं उतारना है, आपको केवल उत्तर उत्तर लिखना है। यानी प्रश्नोत्तर संख्या एक का क का दूसरा सही है, बस ये प्रश्न उतारना है, क का दूसरा, ओके। क्योंकि प्रश्न उतारेंगे ज़्यादा समय लगेगा, तो अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए हम तो यहाँ समझाने के लिए लिखे हैं, बट आपको क्या करना है केवल और केवल, जैसा कि एक कॉपी और आपको हम दिखाते हैं, देखो ये है ना, जैसे देखो प्रश्नोत्तर संख्या चार, हाँ मैथ वाली कॉपी है, एग्जाम में कैसे लिखोगे देखो इस तरीके से ऑप्शनल में लिखना है। प्रश्नोत्तर एक का क का कैसरा सही है पहला, प्रश्नोत्तर संख्या एक का कैसरा सही है दूसरा, प्रश्नोत्तर संख्या एक का ग का चौथा, एक का घ का पहला। इस तरीके से हमें बोर्ड एग्जाम में लिखना है, हमें प्रश्न उतारने हैं। अब ये तो बहुविकल्पी हैं, और जब थोड़े दो नंबर के प्रश्न आ जाएंगे तो इस तरीके से लिखना, प्रश्नोत्तर संख्या दो का क उत्तर लिखो, प्रश्नोत्तर संख्या दो का ख उत्तर लिखो, इस तरीके से आप एग्जाम में लिखेंगे, ठीक। ये तो रही बात लिखने की, अब हम सल्यूशन कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर यहाँ पर ज़रा ध्यान देना, एक क्रिस्टल तंत्र में ए बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 2019 में भी आया था, 2022 में भी आती है, लगातार पूछे जाना वाला प्रश्न है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर एक क्रिस्टल तंत्र में ए बराबर बी बराबर सी और अल्फा बराबर बीटा बराबर gamma is not equal to 90 degree हो तो वह तंत्र है रोम्बोहेड्रल। कौन है दोस्तों? रोम्बोहेड्रल है। ज़रा यहाँ पे देखिए, इसका उत्तर हम यहाँ पे दिखा देते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है, रोम्बोहेड्रल है, ठीक है ना, यानी पहले का क का कैसरा सही है, दूसरा ठीक। अगला है निम्नलिखित में से किस जीरो दशमलव एक यम जलीय विलयन का हिमांक न्यूनतम होगा? तो इसमें देखिए, इसमें क्या दिया है दोस्तों, पोटेशियम सल्फेट। क्या होगा? पोटेशियम सल्फेट, यानी ख का दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। ग में आ जाते हैं, वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर, वेग स्थिरांक का अगर ताप बढ़ा देने पर क्या होता है दोस्तों, क्या होता है? वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर बढ़ता है। क्या होता है? बढ़ जाता है। देखो वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर बढ़ता है, ठीक, इसका आंसर लिखा हुआ है। अगला है निम्नलिखित में कौन सा मोनोसैकेराइड है? तो याद रखना दोस्तों, इसमें से मोनोसैकेराइड जो है माल्टोज है। क्या है? माल्टोज जो है मोनोसैकेराइड है, ठीक है ना। फिर आगे देखिए, जब एक एसिटिक अम्ल को पी टू ओ फाइव के साथ गर्म किया जाता है तो निम्न में से कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? याद रखना, ध्यान देना दोस्तों, इसका उत्तर आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे, इसका स्क्रीनशॉट ले ले। <clears throat> देखो अंगा में आ जाते हैं, तो इसका जो आंसर होता है वो होता है C S three C O twice O, ठीक है। ये क्या है? जब एसिटिक अम्ल को पी टू ओ फाइव के साथ गर्म किया जाता है तो निम्नलिखित में कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? तो C three C S three C O twice O, ठीक। अगला है एमाइड का एमीन में परिवर्तन निम्नलिखित में से किस अपक्रिया द्वारा किया जाता है? एमाइड का एमीन में परिवर्तन निम्नलिखित में किस अपक्रिया द्वारा परिवर्तन किया जाता है दोस्तों? तो याद रखना हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया, हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया द्वारा इसमें परिवर्तन किया जाता है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अब आ जाते हैं दूसरे के क में। दूसरे का क क्या है दोस्तों, जरा ध्यान देना। दूसरे का क है क्रिस्टलीय ठोसों का अंतराण्विक बलों के आधार पर वर्गीकरण कीजिए, हर वर्ग का एक उदाहरण दीजिए। तो यहाँ पे देखिएगा, क्रिस्टलीय ठोस, पोटेशियम नाइट्रेट, तांबा, बेंजोइक अम्ल, नेफ्थलीन। ठीक, वर्गीकरण में क्या लिखेंगे? क्रिस्टलीय ठोसों के को चार वर्गों में किया गया है। पहला है आणविक ठोस, उदाहरण बर्फ ठोस, आयोडीन ठोस, आयो हाइ, हाइड्रोजन आदि। ठीक है ना। फिर है दूसरा नंबर अध्रुवीय आणविक ठोस, उदाहरण अणु के लिए निम्न ताप पर S H Z C L two I two आदि परमाणुओं के लिए निम्नलिखित ताप आर्सेनिक हीलियम होते हैं। तीसरा नंबर है ध्रुव, जरा ध्यान देना दोस्तों, ध्रुवीय आणविक ठोस, उदाहरण क्या है? S C L, S O two आदि। ठीक है, ये आपके ध्रुवीय आणविक ठोस में आते हैं। फिर चौथे नंबर की बात करें हाइड्रोजन आबंधित ठोस, उदाहरण क्या है? बर्फ ठोस, अमोनिया आदि, ये भी किस में आते हैं? हाइड्रोजन आबंधित ठोस में। अब अगले में चल देंगे हम लोग, दूसरे के ख की बात कर लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है राउल्ट का नियम दोस्तों। ये राउल्ट जो है हर साल पूछे जाने वाला एक प्रश्न है, इसलिए इसे ध्यान से पढ़िएगा। राउल्ट के नियम को परिभाषित कीजिए तथा उसकी सीमाएं लिखिए। ठीक है, यहाँ देखिएगा, राउल्ट के नियमानुसार किसी विलायक में अवाष्पशील विलेय मिलाने पर विलयन के वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन उत्तम उपस्थित विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है, अर्थात P naught minus P S बटे पी नाट बराबर N by N plus N होता है। ठीक, राउल्ट के नियम की सीमाएं लिखिए। तो यहाँ पर है वह नियम, पहला पहला है वह नियम तनु विलयनों पर लागू होता है। सांद्र विलयन राउल्ट के नियम से विलयन दर्शाते हैं। दूसरा है यह नियम केवल अवाष्पशील पदार्थों के विलयनों के लिए सत्य है। तीसरा है विद्युत अपघट्यों के विलयन पर राउल्ट का नियम लागू नहीं होता। और चौथा है विलयन में, जरा ध्यान देना दोस्तों, विलयन में संगुणित या वियोजित होने वाले पदार्थ के विलेय राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते। ये राउल्ट का नियम आप सभी पढ़ के जाना, क्योंकि ये हर साल पूछे जाने वाला प्रश्न है। ठीक है ना, इसलिए इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब आगे देखिए दूसरे का ग। अगर हम दूसरे के ग की बात करें प्यारे बच्चों, तो हमारा दूसरे का ग का प्रश्न क्या है, जरा ध्यान देना। कोलराउश के नियम का को समझाइए। देखो ये राउल्ट का नियम, कोलराउश का नियम, वास्तविक विलयन, कोलाइडी विलयन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, दो दो नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, पर ज़बरदस्त पॉइंट है प्यारे बच्चों। देखो कोलराउश का नियम क्या है? तो अनंत सांद्रता पर किसी वैद्युत अपघट्य का मोलर चालकत्व उसके द्वारा उत्पन्न आयनों के चालकत्व का योग होता है। आयनिक चालकत्व को फार्मूला इकाई में उत्पन्न आयन की संख्या के गुणन कहते हैं। और गणितीय प्रारूप ए एक्स बी वाई यौगिक के लिए लैम्डा एम और X lambda naught A Y plus Y lambda naught B X bar होता है। उदाहरण के लिए lambda alpha M N A C L बराबर lambda X N A plus lambda alpha C L minus होता है। ठीक, ये तीन प्रकार के उदाहरण यहाँ पे दर्शाए गए हैं। और इन्होंने क्या कहा दोस्तों? और उन्होंने कहा कि चालकत्व के लिए कोलराउश के नियम के अनुसार अनंत सांद्रता पर अपघट्यों को साम्य चालकत्व के दो संख्याओं को मान है, एक तो धनायन पर और दूसरा ऋणायन के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। ये इनका योग इतना होता है तथा ये जहाँ पर लैम्डा अल्फा सी तथा लैम्डा अल्फा ए आयनिक चालकत्व दो अनंत सांद्रता पर हैं। अब देखिए, अभी मैंने बच्चों को बताया कि जो बच्चे एग्जाम में अभी तक कुछ नहीं पढ़े वो हमारे कोर्स को लेकर आप मात्र इस समय ऑफर चल रहा है, एक सब्जेक्ट लोगे तो तीस रुपये लगेगा और सारे सब्जेक्ट लोगे तो आपको अस्सी के बजाय अब सत्तर, चार सौ निन्यानवे का कोर्स आपका मात्र सत्तर रुपये में कर दिया गया है। तो जो बच्चे पूरा कोर्स लेना चाहते हैं वो पांचों सब्जेक्ट का कोर्स मात्र सत्तर रुपये में आपको ये आपको पचासी परसेंट दिला सकता है। आपके पास अभी एक हफ्ते का समय है, चाहेंगे तो चार वर्ष का पेपर देंगे, अगर दो दो सेट आप तैयार कर लेंगे तो आपके लिए फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा टैली करेगा क्वेश्चन। ठीक है, तो जिन बच्चों को लेना है वो seven nine nine two zero eight seven three eight two पर गूगल पे करके उसका स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर भेजेंगे तो हम आपको P D F eighty six P D F आपको तुरंत व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे। तो जिन बच्चों को लेना है वो seven nine nine two zero eight seven three eight two पर संपर्क कर सकते हैं और कोर्स परचेज करके सत्तर रुपये में पचासी परसेंट ला सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। आगे देखिए दोस्तों, अगला है दूसरे का घ। जरा ध्यान देना, दूसरे का घ वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन में उदाहरण सहित निभेद कीजिए। दोस्तों वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन में क्या है, जरा ध्यान देना। विलयन बात को समझिए, विलयन समांगी तंत्र होता है जबकि कोलाइडी विलयन विषमांगी तंत्र होता है। विलयन में विलेय के कणों का आकार वन मिलीमीटर या दस एंगस्ट्राम से कम होता है, जबकि कोलाइडी विलयन में कोलाइडी कणों का आकार एक से एक हज़ार नैनोमीटर या दस एंगस्ट्राम से दस हज़ार एंगस्ट्राम होता है। दूसरा दोस्तों, विलयन कोलाइडी विलयन के समान टिंडल प्रभाव, ब्राउनियन गति, विद्युत कण संचरण जैसे गुण व्यक्त नहीं करते हैं, ठीक है ना। अब आगे देखिए, तीसरा नंबर पे आ जाते हैं। प्यारे बच्चों, अगर ये पेपर्स को तैयार कर लोगे ना तो आपको एग्जाम में अच्छा खासा नंबर देखने को मिलेगा इससे। देखिए, एक घनी संरचना वाला यौगिक तत्व ए तथा बी से बन, बना है। इसमें एक परमाणु घन के कोने पर तथा बी परमाणु फलक के केंद्र पर है। यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों, चूंकि तीसरे का क है, जरा ध्यान देना, चूंकि ए परमाणु घन के आठ कोनों पर उपस्थित हैं, अतः एकक कोष्टिका में ए परमाणु की संख्या एक बटे आठ गुणे आठ बराबर आठ से आठ कैंसिल हो जाएगा, एक आएगा। बी परमाणु घन के छह फलकों के फलक केंद्र पर उपस्थित हैं, अतएव एक कोष्टिका में बी परमाणुओं की संख्या एक बटे दो गुणे छः यानी दो तिहाई छः तीन आएगा। परमाणुओं के अगर अनुपात की बात करें तो ये हो जाएगा, इसका एक है और इसका तीन है, तो ए, ए अनुपाते बी बराबर एक अनुपाते तीन, यानी यौगिकों का जो सूत्र होगा ए वन होगा और बी थ्री हो जाएगा, ठीक है ना, ये आपका सूत्र बन जाएगा। अब हम तीसरे के ख की बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, सभी बच्चे पूरे वीडियो को देखें और पूरे प्रश्न का जल्दी जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट ले लें, अपने कान में लीड लगा लें और पूरे क्वेश्चन को तैयार कर लें। आगे देखो, निम्नलिखित उपसंयोजक यौगिकों के यूपीएसी नाम लिखिए। तो यहाँ पे K K one C R C two O four और थ्री, ठीक, तो K three C R C two O four thrice potassium, ध्यान देना इसमें हमें आई पी ए सी नाम लिखना है, तो इसका आई पी ए सी नाम पोटेशियम ट्राई ऑक्जेली ऑक्जेली ट्रोक्रोमेट थर्ड होता है, ठीक है ना। और इसमें दूसरा नंबर है ये, इसका आंसर क्या है, तो इसका है दोस्तों पेंटाएमीन कार्बोनेटो कोबाल्ट थर्ड क्लोराइड, ठीक है ना, यानी थ्रायस क्लोराइड है। चलिए अब तीसरे के ग की अगर बात कर लें हम, तीसरे के ग में क्या है दोस्तों, न्यूक्लिक अम्ल से आप क्या समझते हैं, उदाहरण दीजिए। न्यूक्लिक अम्ल से आप क्या समझते हैं दोस्तों? न्यूक्लिक अम्ल पॉलीन्यूक्लियोटाइड के जैव बहुलक हैं। उदाहरण डीएनए डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल तथा आरएनए राइबोन्यूक्लिक अम्ल है। ठीक है, न्यूक्लिक अम्लों के जल अपघटन उत्पाद यूरिन्स, पिरामिड्स, न्यूक्लियोसाइड्स, न्यूक्लियोटाइड्स तथा फास्फोरिक अम्ल होता है। तो ये रहे हमारे तीन का ख, तीन का ग। अब आ जाते हैं हम लोग तीन के घ में। ठीक है, तीन का घ क्या है, पी ब्लॉक तत्व क्या है, उन्हें पी ब्लॉक तत्व क्यों कहा गया। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ देखिएगा, वे तत्व जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन पी कक्षक में पाया जाता है उसे पी खंड या पी ब्लॉक के तत्व कहा जाता है। पी ब्लॉक के तत्व आवर्त सारणी के वर्ग तेरह से लेकर वर्ग अठारह तक आते हैं। इस खंड में धातु एवं अधातु आती है। इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P one minus six होता है। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए, आवर्त सारणी के पी ब्लॉक में वर्ग thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen तथा एटीन के तत्वों को रखा गया है। इनकी संयोजकता को उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P one minus six helium के अतिरिक्त है। तो ये रहा हमारा तीन का घ। अब हम आगे बढ़ेंगे, चौथे में आ जाते हैं प्यारे बच्चों, जरा ध्यान देना। चौथे के अगर क की बात करें, निम्नलिखित सेल का दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर नर्न्स्ट समीकरण लिखिए एवं एम एन टी की गणना कीजिए। ठीक, तो यहाँ पर नर्न्स्ट समीकरण हमें निकालना है। ध्यान देना, सेल अपक्रिया M G C L two two plus arrow mark M G C L two plus C U N बराबर दो। नर्न्स्ट समीकरण क्या है, ई सेल, ई इलेक्ट्रॉन सेल, और ये है हमारा नर्न्स्ट समीकरण। ये पूरा नर्न्स्ट समीकरण है, इसे रट जाना, रट के जाना प्यारे बच्चों, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त ये समीकरण है और, और हर साल पूछा जाता है। ठीक, नर्न्स्ट समीकरण है। फिर आगे देखिए, अगला है क्वेश्चन दोस्तों, चौथे का ख, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पहला ब्राउनियन गति, दूसरा स्कंदन। ठीक है, तो देखो यहाँ पे पहला ब्राउनियन गति पर आ जाते हैं। ब्राउनियन गति परिक्षेपिक प्रावस्था तथा परिक्षेपण माध्यम से बना कोलाइडी विलयन का एक विषमांग विलयन होता है। कोलाइडी विलयन का अति सूक्ष्मदर्शी द्वारा अवलोकन करने पर ज्ञात होता है कि ज्ञात होता है कि कोलाइडी में कोलाइडी कण टेढ़े मेढ़े तरीके से सभी दिशाओं में गति करते रहते हैं। कोलाइडी कणों का तीव्र गति से इस प्रकार गति करना ब्राउनियन गति कहलाता है। बियर के अनुसार यह गति कोलाइडी कणों के परिक्षेपण माध्यम के अणुओं के साथ टकराने से उत्पन्न होती है। अब इसी में दोस्तों दूसरा नंबर स्कंदन है। क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है ब्राउनियन और स्कंदन, जरा ध्यान देना। स्कंदन क्या होता है देखिए, कोलाइडी कणों पर दोस्तों, कोलाइडी कणों पर सामान समान विद्युत आवेश होने के कारण वे एक दूसरे से दूर रहते हैं। अतः किसी कोलाइडी विलयन को स्थायी बनाने के लिए इसमें उचित विद्युत अपघट्य की अल्प मात्रा मिलाई जाती है, परंतु इसकी अधिक मात्रा को मिलाने पर इससे प्राप्त विपरीत आवेश वाले आयन कोलाइडी कणों को उदासीन कर देते हैं। ये उदासीन कण ब्राउनियन गति के कारण एक दूसरे से टकराकर संयुक्त होकर बड़े-बड़े कण बनाने लगते हैं, जो <clears throat> जरा ध्यान देना, जो अवक्षेप के रूप में नीचे बैठते जाते हैं। यह घटना स्कंदन कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? स्कंदन। अब हम चौथे के ग की बात कर लें तो चौथे का ग देखो प्यारे बच्चों, अब सारे क्वेश्चन को हम दिखाएंगे, आप स्क्रीनशॉट लेना, ठीक है ना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट, ज़्यादा वीडियो बड़ा हो, ना हो इसलिए हम कम समय में आपको सारा कुछ दिखाना चाहेंगे। उससे पहले जो बच्चे हमारे कोर्स को नहीं परचेज किए कर लें, मात्र सत्तर रुपये में आपको पांचों सब्जेक्ट मिल जाएंगे, ठीक। चार वर्ष के प्रीवियस ईयर पेपर्स का सोल्यूशन मिलेगा, साथ ही साथ एक गेस पेपर मिलेगा यूपी बोर्ड का, ठीक है। छियासी Pdf आपको मिलेंगे। अगर आप सभी वर्ष के दो दो Pdf आप तैयार कर लेते हो तो अच्छा नंबर आपको देखने को मिलेगा। आपके पास एक हफ्ते का कम, एक हफ्ते लगभग अभी समय है, तो एक हफ्ते में काफ़ी कुछ तैयार कर सकते हो ये हमारे शॉर्ट्स नोट्स से, ठीक है। Seven nine nine two zero eight seven three eight two पर आपको गूगल पे या पेटीएम करना है। इस पे करने के बाद स्क्रीनशॉट दोगे तो आपको सत्तर रुपये पेमेंट करना पड़ेगा और सत्तर रुपये में आप पचासी परसेंट लाने से कोई रोक नहीं सकता। तो जिन बच्चों को लेना है कोर्स वो इस नंबर संपर्क कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे। अब देखिए, प्रयोगशाला में एथिलेमीन बनाने की विधि का वर्णन कीजिए, संबंधित अभिक्रियाओं के समीकरण भी दीजिए। एथिलेमीन में एसिटिक अम्ल कैसे प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चौथे का, चौथे का ग का ये फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेंगे यहाँ, ठीक है ना, ये स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर आ जाते हैं चौथे का घ। अब केवल प्रश्न का प्रश्न पढ़ेंगे, उत्तर दिखाएंगे, स्क्रीनशॉट लीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। सारा प्रश्न पढ़ेंगे तो आपके पास समय भी नहीं है, ठीक। अब दिखाएं जरा यहाँ पे ग्लूकोज का संरचना सूत्र लिखिए, टालन अभिक्रिया के सात, ग्लूकोज कैसे क्रिया करता है, रासायनिक समीकरण लिखिए। ये देखो कैसे करता है क्रिया, ये पूरा यहाँ पे लिखा है, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक, उसके बाद पांचवें का क की अगर बात कर ले दोस्तों, पांचवें का क क्वथनांक का उन्नयन क्या है समझाइए। ग्लूकोज के 12 ग्राम को 100 ग्राम जल में घोल दें, इस विलयन का क्वथनांक सौ दशमलव तीन चार डिग्री सेंटीग्रेड जल के लिए के एच का की गणना कीजिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए पूरी गणना की गई, फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लें, पूरी गणना की गई है के बी की गणना। ठीक है, अब देखिए पांचवा, पांचवें का ख, पांचवें का ख देखिए, साम्य स्थिरांक एवं वेग स्थिरांक में अंतर समझाइए। प्रथम कोट की एक अभिक्रिया में 50 सेकंड में पद, पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधा रह जाती है, इसके वेग स्थिरांक की गणना कीजिए। तो पाँच का ख में यहाँ पे ये पाँच का ख है, फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इधर भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पूरा का पूरा 100% आपके लिए हार्ड वर्क करके सल्यूशन किया गया है दोस्तों, इसलिए आपसे आग्रह है कि इन सभी क्वेश्चनों को आप देखें, इन सभी क्वेश्चनों को पढ़ें, क्योंकि एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं इनके। पाँच का ग देखिए, अब इस समय ना केवल यही प्रैक्टिस करो, वन साल पेपर्स का सल्यूशन, ठीक, पिछले ईयर्स के पेपर्स का सल्यूशन करो एग्जाम में अगर अच्छा नंबर ले आना है। पाँच का देखिए, संक्रमण धातुओं के अभिलक्षण क्या हैं, ये संक्रमण धातु क्यों कहते हैं। पाँच का ग, पाँच का ग ये है, फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेंगे यहाँ पे, ठीक, इधर भी आप स्क्रीनशॉट लेंगे यहाँ तक, उसके बाद इधर आ जाइए, इधर भी है। देखो अगर सही से सॉल्व करोगे ना तो लाइन तो बड़ी होगी ही। अब पांचवें का घ अगर देख लेते हैं, पांचवें का घ क्या है, निम्नलिखित को उदाहरण दीजिए। उपसंयोजक, उपसह संयोजन संख्या, उपसंयोजन यौगिक के चुंबकीय गुण, ठीक, तो पांचवें का घ ये है। अब यहाँ पे है कुछ पार्ट, ठीक, यहाँ पे। फिर छठवें का घ, छठवें का क देखिए, प्रयोग, प्रयोगशाला में सल्फर डाइऑक्साइड के विरंचन की विधि लिखिए, इसके प्रमुख गुण एवं उपयोग लिखिए। ठीक, तो छह का घ, छह का क जो है यहाँ पर इस तरीके से हम इसे समझ सकते हैं। ओके, और यहाँ पर भी है छः का क का। प्यारे बच्चों, पूरा एकदम शुद्ध शुद्ध, थोड़ा राइटिंग में प्रॉब्लम ज़रूर होगी, लेकिन ये पूरा का पूरा सॉल्व किया गया है, आपके लिए मेहनत हो रही है दोस्तों। इतना लिखने का मतलब है चार घंटा लग जाएगा, चार से ज़्यादा घंटा लगेगा, साढ़े चार घंटे में लिखोगे अगर लगातार लिखोगे तब, ठीक। अगर लगातार नहीं लिखोगे तो हो सकता है दो दिन बाद तक लिखो। चौथे का, अब यहाँ पे चौ छठवें का ख, छठवें का ख जरा देखिए, छठवें का ख है, देखो इसमें ना कैसे प्राप्त होता है, एथिल एल्कोहल से ईथर, फिनाल से बेंजीन, एथेनॉल से एथीन, मिथान से पिक्रिक अम्ल, आइसोप्रोटीन्स एल्कोहल से एसीटोन, ये कैसे प्राप्त होते हैं यहाँ पे लिखा है, ठीक। तो इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं। फटाफट स्क्रीन एक दो, ये वाला ये, हल किए हैं। ईथर का एल्किल हैलाइड से विरंजन की विधि का रासायनिक समीकरण लिखिए। फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया तथा नाइट्रिक अभिक्रिया के लिए सम, ये ख वाला अथवा वाला नहीं किए हैं, ठीक। नाइट्रिक अभिक्रिया, ये फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप सभी। छः का ख है ये, ठीक। अब देखिए सात का क, सात के क की बात कर लें अगर, तो इलेक्ट्रॉन नागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, क्लोरोबेंजीन के हैलोजन नाइट्रीकरण तथा सल्फोनेशन की इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया रासायनिक समीकरण सहित बताइए। सात का क, ठीक है, तो सात के क में फटाफट स्क्रीनशॉट लगाएंगे और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लिखा हुआ है। राइटिंग पर मत जाना प्यारे बच्चों, क्योंकि मेरी राइटिंग बहुत वीक है, ठीक। पर जो मटेरियल देंगे, जो कंटेंट देंगे वो बहुत ज़बरदस्त होगा यहाँ तक, ओके। अब ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, लास्ट क्वेश्चन ख नंबर, एल्डिहाइड बनाने की दो विधियों का रासायनिक समीकरण देते हुए लिखिए तथा टालेन अभिक्रम एवं एल्डिहाइड विलयन के साथ इसकी रासायनिक अभिक्रिया। तो ये देखो पूरा लिखा हुआ है, फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लें। और अभी मैंने बताया कि जिन बच्चों को हमारे कोर्स को परचेज करना है वो कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रिग्नार्ड वगैरह अभिक्रिया लिखी हुई है, ठीक। ख नंबर, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे।
और इधर भी है। ओके, तो प्यारे बच्चों ये पूरा कंप्लीट होता है। जो बच्चे हमारे कोर्स को परचेज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। ठीक, seven nine nine two zero eight seven three eight two पर संपर्क करें। सत्तर रुपये गूगल पे करने के बाद स्क्रीनशॉट हमारे seven nine nine two zero eight seven three eight two पर सेंड करें और आप सत्तर रुपये में पचासी परसेंट ला सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हम अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।